अलो स्टूदिन्स नजय हिंद्ध, I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लाटफॉर्म जहाँ पे क्लास 1 से लेके क्लास 12 तक सारा का सारा एजुकेशन आपको exclusively free of cost प्रवाइड कराया जाता है मतलब यह कि यहाँ पर कभी ऐसा नहीं होता कि आपको एक या दो लेक्चर किसी भी subject या किसी topic के free of cost देखने के लिए और उसके बाद आपसे यह बोला जाए कि भाई बच्चे हुए content के लिए आपको या तो किसी तरीके की fees देना पड़ेगी या किसी तरीके का कोई paid subscription लेना पड़ेगा ऐसा magnet brain का culture नहीं है ऐसा magnet brain में नहीं होता magnet brain प्रतिबद्ध है आप लोगों तक हर तरीके की परिस्तेतियों में अच्छे से अच्छा quality content लेकर आये लेकर आये ताकि आप लोगों की पढ़ाई लिखाई चिक्षा दिक्षा में किसी भी तरीके का कोई व्याबध करें तो इसी नोट पर हम लोग अपना आज का सेशन शुरू करता है हम पढ़ रहे थे history class 12 उसकी दूसरी किताब और उसका पहला चैप्टर या इस तरह से बोलें कि उसकी theme नंबर 5 इसके बारे में हम लोग अपना बातचीत या अपना discussion बगरा कर रहे थे अब इसमें हम लो आज उसी के आगे हम लोग अपने discussion को बढ़ाएंगे और जो हमारा तीसरा ट्रावलर है इस पर्टिकुलर चाप्टर में या इस यूनिट में या फिर इस थीम में उसके बारे में बातचीत करेंगे जिनका नाम है फ्रंक्वाइस बर्नियर कैसे आए यहां पर उसके और उन आज का जो session इसमें करेंगे तो नाओ विदाउट एनी फर्दर अडू यह भी बिगिन पहला जो टॉपिक हमारा आज के लेक्चर में रहने वाला है वो है बर्नियर अरंदा डेनिग्रेट इस्ट अब यह जो डेनिग्रेट वर्ड है इसको भी इंवर्टेट कॉमा में का चाना चाहता है जो इसका लिटरल मतलब निकल कर आता है रॉड्श्षयक है क्या कहना चाहता वो सारी सी थे उन लोग यहाँए पर देखेंगे तो चले डोन हम लोगों ने ये देखा था जिससे वो यहां तो इंप्रेस हुए थे या जिसके लिए उनके मंद में कुछ एड्माइरेशन था या फिर वो सारी चीज़ें जिससे वह बहुत ज्यादा या एक साइट हुए किसी वजह से उसके कारण उन्हों ने उसचीज का दिसक्रिप्शन किया जैसे अब और लोगोंने यह देखा था कि किस तरीके से नांगी आया उनके दिमाग में आया उन्होंने उसकी बहुत बढ़ी आपको कि आ देखें और देखता हुआ बड़ा हुआ है उसको हो सकता है लगेगा कि यार यह क्या बात है तो बहुत नॉर्मल सी चीज है मगर ऐसा इंसान जिसने कभी जिन्दगी में नारियल के नहीं देखे थे उसका वह बच्चों वाला एक वह होता है कि आपका एक आगर्शन आ जाता था इसी के कॉंट्रास्ट में हमारे जो फ्रेंक्वाइस बर्नियर सहाब थे जब यह हिंदुस्तान आए तो इनको जब हम लोग देखते हैं इन्होंने जो आपकी राइटिंग्स वगरा लिखी है वो इबने बतूता या फिर पॉर्ड़ाट मैटर अगा अलबरुनी से भी इंडिया इंडिया इन यूरोप इन जनरल और फ्रांस इन पर्टिकुलर फोकसिंग उन सिच्वेशन विची कंसिडर डिप्रेसिंग अब इसके पहले क्या हो रहा था इबने बतूता जब आये उन्होंने अगर यहां पर कोई ऐसी चीज देखी जो उनके लिए नहीं है तो आपने नारियल के पीड देखे तो उसको जब डिसक्राइब करना शुरू किया तो उन्होंने पैरल्ल्ल रो किया अपने खजूर के पेड होता है यह लगबाग लगबाग कुछ वैसा ही है बस इसका आपका निकलका राता है जिस्ते कोकोनट बोला जा रहा है यह यह बहु में हर एक चीज को जो है यूरोप के साथ में compare कर रहे थे इन जनरल कि यार अपने यहां पर तो ऐसा हो रहा है बट अपने यूरोप में तो ऐसा ऐसा चलता है इस तरीके से और फ्रांस इन पर्टिकुलर और अपने फ्रांस में अगर आप जब आप बात इसी चीज को compare करोगे तो और जादा अच्छा इस तरीके से यानि कि हिंदुस्तान में हर जो चीज देखी जा रही है अगर आपने हिंदुस्तान में कोई एक चीज देखी जिसका नाम है तो आप उसे यूरॉप के किसी एक्स के साथ में compare करोगे और आपका इन पर्टिकुलर फ्रांस के किसी वाई के साथ में compare करोगे कुल मिला के हिंदुस्तान की हर चीज दो है यूरॉप के साथ इन जेनरल और फ्रांस के साथ इन पर्टिकुलर जो है compare की जा रही थी और हर बार यह बंदा इसा नहीं था कि जब वो लोग यहां पर आके कब्जा करके बढ़ गए तब आई इनके दिमाग में नसली श्रेश्ट था या जो रेशल सुपीरियोरिटी वह बहुत पहले से भरी हुई थी और यह बाकी लोगों को अपने से कमतर समझते थे वह चीज यहां पर दिखती थी ह इरॉप या फ्रांस का जो कल्चर है वह जादा अच्छा है या ज्यादा एफेक्टिव इस तरीके से इस आइडिया सीम टू है बीन टू इंफ्लूएंस पॉलिसी मेकर सेंट इंट इंटेलिजेंसी है तो इंशूर दे में दे मेड़ वाटी कंसिड़र तू बीड़ जाना चाहिए क्योंकि इन्होंने के बाद में यह भी बताया है कि यहां पर इन लोगों को हिंदुस्तान में ऐसा ऐसा करना चाहिए या यूरोप वालों को और ज्यादा ऐसी चीज़ें करनी चाहिए तो इस से जाधा बैटर रहेगा इस तरीके के साथ साथ इनों अपनी त लिखाने की जो कोशिश है उससे एक बात समझ में आती यह बंदा बेसिकली करियरा है कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं वह इसकी बातों को पढ़कर और या इंटेलिजनसी है इसकी बातों को पढ़कर वह कदम उठाएं जो इसको लगता है कि सही है या फिर उठाए जाने इसके उसमें एक आपको क्लियर कट जो चीज समझ में आती है वो है कि डिटेल उब्जलवेशन इसने किया है हर जगे पर इसके लावा इसका जो इनसाइट है वो क्रिटिकल है और हर जगे इसकी जो एक आपका सुपिरियॉरिटी का जो कॉंपलेक्स है यूरोपियन सुपि इसके पूरा का पूरा आपका आपका अकाउंट्स है इसमें हिस्ट्री को को इस तरीके से डिसक्राइब किया गया है कि उस वक्त में कि उसट्री को इस तरीके सेरके Kelvin किया सके याने की मुगल उस वक्त में रूल कर रहे हैं जिस वक्त में ये फलानी चीजह चल रही है या फर आपका फ्रांस में ये राजा बैठे ये राजा बैठें उदर वो राजा मतलब इनको आपका जो दूसरे यह लगातार हर जगे मुगल इंडिया या फिर हिंदुस्तान जो मुगलों के टाइम पीरेड में था उसको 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 समकाली निया फिर जो contemporary यूरोप है उसके साथ में लगातार यह compare करते चले जा रहे हैं और एक ही बात पर इंफिसिस की मीठे का opposite क्या होगा कड़वा या इस तरीके से खटे का opposite आप फीका मान सकते हो ठंडे का opposite आप गरम मान सकते हो यह बेसिकली जो है यह चीज कहलाती है binary opposition की अगर एक पूरा है तो दूसरे को पश्यम होना ही होगा इस तरीके का या फिर एक अगर आपका कुछ है तो दूसरा जो है उसका all together reciprocal या फिर all together इन्वर्स में होगा इसको कहा जाता है binary opposition तो इनके हर काम में बैसिकली इन्होंने जो है यह model उठाया है binary opposition का और हिंदुस्तान में जो भी चीज इन्होंने प्रेजंट करी है वो यह बताया है कि यूरोप में उसका inverse होता है अगर यूरोप में कोई चीज एक्स तरीके से हो इन्दुस्तान में सब कुछ कराब इस तरीके से जो है इन्डिया को यूरोप से हर चीज में इन्वर्टेड या फिर उल्टा दिखाया और हर जगे यही साबित करने की कोशिश की इंडियन कल्चियर जो है कंतर है इनकी राइटिंग में कमसकम नजर आता है चले आगे बढ करेंड तोस से फिर टो है तसके बार की कि न्युक्राइब बातचीत करेंगे इस पर्टिकुलर सवाल की उपर बर्नियर का जो criticism है वो वालेट है बाकी जगाओं पर आप कहा सकते हो यह superiority से ग्रेसिद है मगर यहां पर इसके criticism को बहुत हम लोग rational यह गर analysis करना हो समझ में आता है इसकी बात में धम तो था कैसे देखता है according to Bernier one of the fundamental differences between Mughal India and Europe was the lack of private property in land in the former इंपोर्टेंट है ध्यान से सुनिएगा बर्नियर ने क्या बोला जो एक fundamental difference आपको Mughal India में यानि की मुगलों के time period के हिंदुस्तान में और उसी रख ता आपका जो संकाली यूरोप उस वक्त था उसमें जो देखने को बर्नियर को मिला वो यह था कि इंडिया में private property लोगों के पास में थी नहीं खास तोर पर जमीन में यानि की जमीन के उपर लोगों की कोई ownership नहीं थी जमीन के उपर लोगों का कोई मालिकाना हक नहीं था he was a firm believer in the virtues of private property and saw crown ownership of land as being harmful for both the states and its people क्या बोला इसने कि भाई मुगलों का जो यह हिंदुस्तान है और उसमें और यूरोप में जो बेसिक फर्क है वो यह है कि मुगलों के हिंदुस्तान में या इंडिया में लोगों के पास में जमीन के उपर मालिकाना ह बग नहीं है यहां पर कहानी क्या है सारी कि सारी जमीन जो है वह बादशा की है ठीक है सारी जमीन बादशा की और वह इसका जो करना चाहे जिसको देना चाहिए वो कर सकता है यूरोप में आपकी private land ownership जो हभी तक हो रही थी और उसके होने से क्या फाइदा उरोप में हुग जो क्राउन है अगर वो सारी की सारी जमीन अपने कब्जे में रखेगा और उसके साथ में फिर वो जो करना चाहता है वो करेगा तो यह चीज ना सिर्फ उस राजी के लिए हामफुल है बट सांती साथ उसके लोगों के लिए भी जो है तकलीफ दाया है इनका मानना यह था कि मगल आंपायर में क्योंकि बाठ्षा जो है क्योंकि बाठ्षा जो है वोई सारी की सारी जमीन का मालिक है और वो यह जमीन को करता यह है कि अपने nor ngos BUT के बीच में डिस्टिब्यूट करताarbeit जागिरे बाठ देता किसी इस तरीके से चाहता हे श्टेधियाम का जाया hydro हमी खराब कर दी साथ समाज के उपर इसका बहुत जादा गलत असर पड़ा बर्णियर ने अपने शब्दों में इस बात को लिखा है कैसे वह भी हम लोग आगे देखेंगे मगर यहां तक बर्णियर की बात से अपने को एक तरीके से उसके उपर आपका कब्जा बना रहेगा तो इस तरह से जमीन आप की रहेगी आप उसके मालिक रहेंगे कमस कम इन थ्योरी जो है आप उसके मालिक हैं कहने के लिए बोल सकते हैं यहाँ पर कहानी ऐसी है इसके टाइम पीरिड में कि इस वक्त में कोई जबी जमीन का मालिक होता नहीं जमीन बाटशा की है उसने आपको दे रखिए तब तक आप उसके उपर हो, आपके पास उसके राइट्स हैं, वगर वो जब चाहे आप सुछ जमीन के हग जो है छीन सकता है, इस पर बर्नियर का कहना यह था कि इस तरीके की जो हरकते हैं बादशाह करते थे कि सारी जमीन क्योंकि मुगलों की है, बूगल बादशाह की है, जिस को जितनी जमीन देनी है, जितनी जागीरे बाटनी है, बाट रहा है, इसका असर, और तो व्यवस्ता में बहुत बुरा पड़ा, और इसने समाज को तोड़के रख दिया, कैसे वह हम लोग इसके शब्दों में आगे देखना है, इनका कहना यह था, और इसके लावा यह ब चीज़, आपको सोलवी और सत्वी चताबदी में जितने भी आपके ट्रावलर्स आएं, और यह ऐसा नहीं है, कि सिर्फ यूरोपेन ट्रावलर्स हैं, दूसरे भी अगर आएं, तो उनकी अकाउंट में आपको यह शिकायत बार बार देखने को मिलती है, मगर एक बात और और यह इंट्रेस्टिंग है, कि अगर बाक्षा ने किसी नोबल को जमीन पास करी है, या जमीन या जागीरें बाटी हैं, तो उस नोबल के पास में फिर यह हक नहीं है, कि वो अपने बेटे को या फिर अपने आने वाले जो अपने जो वंशाज हैं, उनको वो प्रॉपर् आने वाले बच्चों को आप दे नहीं सकते हो इस जमीन को तो इससे हुआ यह कि आप उस जमीन से जितना हो सके उतना पैसा करने की कोशिश करते थे उसमें लॉंग टाम इंवेस्टमेंट नहीं करते थे कि उस जमीन को सस्टेन किया जा सके उसके उसके प्रोडक्शन को पर्टिकुलर माइंडसेट के कारण एक्री कल्चर में जो है लोगों ने इंवेस्ट करना लगबग लगबग बंद कर दिया नतीजा यह निकला आपकी एकनौमी बैट गई सोसाइटी का जो सत्यानास होना था वो हुआ ही हुआ मगर आपकी एकनौमी जो है वो बैटना शुरू हो गई और अग्रिकल्चर में आपको डिस्ट्रेस यहां से देखने को मिलने लगा जिसने फिर आगे अपने बहुत भयानक रूप या रंग दिखाये थे उसके बारे में जमीन के उपर नहीं है इस चक्कर में हुआ है कि लोगों ने जितना होसा कि उतना जादा एक्स्ट्राइट करने की कोशिश करी इसी के जगे यूरोप में आप कहानी यह थी कि लोग जो है वो जमीनों का मालिकाना हक रख सकते थे और अपने बच्चों को प्रॉपर्टी हस यह सारी चीज़ें एकी वक्त में हो रही थी आप इस तरह से कह सकते हो यूरोप के लिए सब कुछ ठीक चल रहा था या कमस कम मैक्जीमम चीज़ें ठीक चल रही थी इंडियन सब कॉंटिनेंट या एशिया की बात की जाए तो हमारी डार्क एजेस वगरा चैट शूरू हो कि इसलिए ये जमीन जब तक अपने पास मालिकाना हक में इसमें से पैसा निकालो ये ठाट प्रोससेस के नहीं यार इसमें पैसा लगाते हैं और ईंवेस्टमेंट करते हैं बढ़ाते हैं वो वह हुआ नहीं तो इसमेंबन उसकी प्रो CC उसमें को improvement आपको देखने के लिए नहीं मिलता है इसका नतीजा क्या निकला इसके चलते हैं आपका जो अग्रिकल्चर है आपकी जो क्रिशी की विवस्था है वो बरबाद हो के रह गई और स्टेग्नेट हो गई किनके ऊपर पीजंट्री की ए अपने किसानों की नियती बन गई उसके बाद से हरास होना है यहाँ से किसानों की नियती सी जो है वो बनकर तयार हो गए उपकी प्रिजंट्री का आप तब के पैसर पड़ेगा ये उसी तरह से है आपके पूरे शरीर के सबसे relevant या important चीज जो है वो आपका मस्तिश के अगर किसी ने आपका सर काड़ दिया तो धड़ आपका sustain करी नहीं सकता अगर हाथ काड़ दिया तो पैर काड़ दिया तो फिर भी बच जाएगा अगर उसका स सारा जो धड़ या economy है वो बैट जाएगी वोई चीज यहां पर देखने को मिली क्योंकि agriculture का सत्यानास कर दी है आपने किसानों की उपर हंडर चलाए जा रहे हो ऑपरेशन और तशद्दुत जो है बड़े लेवल पर हो रहा है नतीजा ये निकला आपकी आपकी जो agriculture अपी अमीर उम्राहू थे जो इतियाचार कर रहे थे एक उनकी रही जनगी चलती रही बाकि सब लोगों का सत्यानास होना शूरू हो गया और यह चीज दीरे धीरे जाए किसान प्रॉस्परास वो इसलिए नहीं हो पा रहा क्योंकि एक दिन या दो दिन में बात नहीं हुई है आपके कमस्कम लेक्षान चाहुदासों पंद्रासों के बाद से जितने लोग आए सब अपने योगदान दिया है हिंदुस्तां का बेड़ा बैठाने में या गर्क करने में आगरी कल्चर की पॉइंट आगे बढ़ता है चले अब इसी वक्त में चो हम लोगों ने बातचीत करी है इस वक्त में जो ट्रावलर्स वगरा थे उन्हों ने इसके बारे में क्या बातच दूसरे आपके ट्रावलर्स आये तो पहले अगे बढ़ाएं गया था सब कॉन्टिन के सेंट्विकेट्स मैं सेवेटीन सेंट्युरी का मतलब क्या सो लह सुनिया सतरा सु पीच का टाइम पीरिट इसके अर्लि डिकेट्स का मतलब 1610 हो गया 1620 हो गया या 1630 तक का जो टाइम पीरिड है यह अर्ली डेकेट्स माने जा सकते हैं इस टाइम पीरिड में पैलसायट नाम का एक डश राबलर इंडिया में आया या इंडियन सक्पॉंटिरिंड में आया था जिस तरीके से बर्दियार इस बात को लेकर शौक में था है यह यह पावर्टी के उपर बोलता है कि पावर्टी सो ग्रेट अंग माइजरेबल एट द लाइफ पीपल के लिए और पुरी इन की परिस्तिति वगर है अब आगे यह स्टेट के बारे में बोलता है कि किसानों की इतनी बुरी हाला थे और गरीबी जो इतनी ज्यादा उसकी वज़ाई है यहाँ पर टैक्स इतना लगाया गया है कि किसान से सब कुछ छीन लिया जाता है और उसके बाद में उसके पास में सूखी रोटी भी बच जाए तो भी बहुत बड़ी बात है इतना जालों जो है मात्रा में आप इंसे सामान वगरा चीन रहे हो तो पहलसायट नाम का एक ज लिए चीज़ों को अनलाइस कर रहा है अगर सब एक ही तरीके की कॉमन बात कर रहा है कुछ बातों को लेकर तो उनमें कमसकम सचाही मानी जा सकती उसमें एक्साग्रेशन नहीं माना जा सकता इस बात को दिखाने के लिए पेलसायट का जो अकाउंट है यहां पे शेयर किया जादा खराब थी यह कमसकम उतनी ठीक नहीं थी जितना होनी चाहिए थी चले आगे बढ़ते हैं अब इसके बाद में बर्नियर ने जिस तरीके से किसानों को डिस्क्राइब किया है उसके बारे में बातचीत करेंगे पेलसायट ने जो बात बोली और बर्नियर ने जो बात कि पावर्टी को डिसान को डिफाइन किया या जिस तरह से एक्स्प्लीन किया उसके अब लोग बात कर रहे हैं और वास्ट ट्रैक्ट्री कंस्टीटिटिंग अंपायर ऑफ हिंदुस्तान मैं लिटल मोर दें सैंड और बैरन माउंटेंस बैडली कल्टिवेटेड याने कि ह हिंदुस्तान में जो इतनी जादा जमीन आपको देखने को मिलती है जो हिंदुस्तान में ये मुगल उंपायर का पार्ट है इसमें अगर आप मैक्सिमम जमीन की बात करो तो वह आपको कर दोगे तो नहीं है मगर आगर इसमें आप देखो गयर रिए चयर Canada के बहुत को कम भी नहीं तो या तो आपको नंगे पहाड़ या फिर बैरन माउंटेंस देखने के लिए मिलते हैं या ऐसी जमीन जो काफी अद तक आपका रेट की तरह है जिसमें बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा कुछ खेती किसानी हो नहीं सकती और ज्यादा और ज्यादा लोग यहाँ पर रहते नहीं हैं इवन अ कंसिडरेबल पॉर्शन ऑफ गुड लैंड रिमेंस अंटाइल फॉर वांट ऑफ लेबरर्स आप कुछ जगह ऐसी भी है जहां पर आपको जमीन ठीक ठाक मिल जाती है मतलब जहां पर आप खेती किसानी कर सकते हो मगर उस पर भी बहुत कई से खेती किसानी नहीं होती है उस्सफ़ाल यह कि जब हिंदुस्तान में इतनी भुकमरी है तो लोग फिर आपको आपको अपर काम करने के लिए क्यों नहीं पिल रहा है कि जो आपके किसान है या जो आपके जो मलदूर है उनके साथ में आपको जो गवर्ण रैम वहवार किया जाता है उसके चलते या तो मर जाते हैं या भाग जाते हैं ठीक है जी मालिक हैं उनके लिए वो कुछ काम कर सकें या उनके लिए मजदूरी कर सकें तो उनके साथ में इस्तिति यह है कि उनके खाने पीने का अगर कुछ उनके पास साधान है वो भी उनसे चीन लिया जाता है और उनकी यह हलात है कि उनके बच्चे भी वो लोग चीन चीन के ले जा इसके चलते होता है अब जो किसान के खेती किसानी करने वाले लोग हैं जो अग्दम गरीब तबके के लोग हैं उनके साथ इतना भयाना कत्याचार हो रहा है कि वह गाउं छोड़ छोड़ के भाग जाते हैं वह यहां से निकल जाते हैं इसलिए आपको यहां पर अगर कर रहा था और उसमें हिंदुस्तान का उसने एक्जांपल दिया है और यह एक्जांपल वगरा देकर बेसिकली वह यह बताने की कोशिश कर रहा है कि भाई प्राइवेट प्रॉफर्टी के मेरिट्स क्या होते हैं अगर प्राइवेट प्रॉफर्टी के मेरिट्स को आपने रिकोगनाइज नहीं किया तो हमारी हालत भी हिंदुस्तान जैसी हो जाएगी और मुगलों के टाइम पीरिड में यह जो कचरा इन लोगों ने कर रहा हमारे यहां भी ऐसे ही कुछ हो सकता अगर हम लोगों ने अपने अपना यह इस पर ध्यान नहीं दिया तो या फिर अगर ह लोग इसी चीज़ को आगे बढ़ाएं इसी चीज़ के एक्स्टेंशन को आगे बढ़ाएं तो बर्नियर जो हैं उन्होंने बेसिकली इंडियन सोसाइटी को डिस्क्राइब किया है इस तरीके से कि इंडिफ्रेंशेटेटेड मासस और इंप इंपोवरिश पीपल सब्जे ना कमाने को है जो भूकों मरने की स्थितिम है और इसके ओपर एक बहुत छोटी रूलिंग क्लास जो है वो रूल करती है जो बहुत पैसे वाली है बहुत रिच है और बहुत पावर्फुल है यह लोग इनके उपर रूल करते हैं और इनका करतना है शोशन बिट्वीन दा पूर एंडर रिचेस्ट ऑफ दर इस डिर वाज नो सोशल ग्रूप और क्लास वर्थ दने में इनका कहना यह है कि यहां तो हिंदुस्तान में आपको गरीब से गरीब आदमी देखने को मिलेगा या तो एकदम सोने की ठाली में खाना खार रहा है या भूकों मर रहा है इसक कि इसलिब एक तरीकिको हब मिडल स्ट लॉव एक हिसंते बैसे नहीं मिलता चले आगे बढ़ता है तो यहां तक हम लोगोंने बातिचीत कर ली है कि बर्क डिया को यहां तक तक कह दिया था कि यहां पर को एक ऺडिया बिद्स क्यूब रहा है और ये सारे observation कर रहा है हम उसको पता है कि उस वक्त में इस देश में मुगल empire का शाशन था या मुगल रूल चल रहा था अब इस time period में obvious सी बात है अगर वो बर्नियर इतने सारे चीजों को describe कर रहा है हिंदुस्तान के बारे में तो हिंदुस्तान पर जो वेक्ति अपने को देखनी है वो है कि बर्नियर ने मुगल empire को किस तरीके से डिफाइन किया था या फिर मुगल empire को किस तरह से describe किया था पढ़ते हैं इस देन इस हाव बर्नियर सौ दा मुगल empire it was the king of beggars and barbarians याने कि उसने मुगल empire के राजा को क्या बोला था या मुगल emperor को क्या बोला था कि मुगल emperor basically भीकारियों का और राक्षासों का या फिर barbarians का ऐसा मतलब हो सकता है जो वहशी होते हैं वहशी दरिंदे इस बहुत अत्याचार बगरा करते हैं इस तरीके के लोगों का यह राजा है यह बात कौन कह रहा है फ्रंकवाइस बर्नियर और वह भी तब कह रहा है जब वह मुगल emperor के के सानिद्य में रहा है उसने मुगल emperor के लिए या फिर मुगल princess के लिए काम बगरा किया था उनके लिए बर्नियर के कहता है कि मुगल empire its king was the king of beggars and barbarians मुगल empire का जो राजा है वो विकारियों का और वहिशियों का जो है राजा है its cities and towns are ruined and contaminated with ill heirs अब इसके जो शहर है और इसके जो छोटे-छोटे आपके कजबे वगरा हैं यहां यह बहुत जादा बुरी स्तिती में हैं खराब हैं और यह बुरी तरीके से आपके contaminated हैं या फिर इस तरह से कह सकते हैं यहां पर गंदगी भरी होई है क्यों क्योंकि यहां की हवा जो है वो खराब and its fields over spread with bushes और इसके जो आपके खेद खलियान जहां पर होने चाहिए यहां पर मैदान वगरा जहां इस तरीके की जगे जहां पर आप अच्छे से खेती वगरा नहीं कर सकते इस तरीके से जो है उसने हिंदुस्तान को डिफाइन किया याद रखने वाली बात है कि बर्नियार यह सारी बात ने तब कर रहा है जब उसने बारा साल हिंदुस्तान में बिता है और उसमें से भी हवाएं बहुत खराब हैं सड़े हुए शहर हैं बहुत बरबाद किसम की विवस्था इस तरीके की चीज़ें और यहां पर जो आपकी जो मैदानी इलाकें हैं वहां पर या तो जाड़ जंगड बहुत जादा है या फिर दलदली जमीन है इस तरीके की चीज़ें जो है वो तो उसके कोई नगभी वज़े होगी, कभी आपका mood अगर खराब हो गया, तो उसका भी कोई reason हो गया, होगा इसी तरीके से, ये पूरी की पूरी परिस्तितियों को describe करने के बाद में, बर्नियर ये बोलता है, कि ये सारी चीज़ें इसलिए ठीक नहीं है, क्योंकि इसकी एक वज़ा है, और इसकी सिर्फ एकी वज़ा है, वो है crown ownership of the land, यानि कि सारी की सारी जमीन जो है वो राजा की है, या फिर वो शाशन की है, किसी की अपनी खुट की private property नहीं हो सकती, राजा जब चाहे जिसकी चाहे उसकी property उससे ले सकता है, या फिर किसी की संपत्ती वगएरा की उपर अपना अधिकार कर सकता है, तो ये जो crown ownership of the land है, ये एक मात्र reason है, मगर अब मज़े की बात ये निकल कर आती है, कि किसी भी इस वक्त की मुगल डॉक्यूमेंट में अगर आप देखोगे, तो आपको ऐसा कहीं लिखा हुआ नहीं मिलता कि जमीन का एक मात्र उनर जो है, वो आपका state है, या फिर आपका इस तरह से कह सकते हैं, या आपका प्रशाशन है, ऐसा कहीं में मुगल डॉक्यूमेंट में नहीं लिखा, और बर्नियर क्या कहा रहा है, कि हिंदुस्तान की जो दुर्गाती हो रही है, या फिर हिंदुस्तान जो इतना डिवलप्मेंट में पीछे रह गया, या उसकी नजरों में यह यहाँ पर आपको देखने के लिए नहीं मिलती, अब इसी बात को आगे बढ़ाते हुए, यह जो हम लोगों ने देखा है, कि आपको कहीं पर बर्नियर कह रहा है कि प्राइबट प्रवेट किसी के पास नहीं है, सारी जमीन राजा की और एक जागे मुगल डॉक्यूमेंट्स में आपको चीजें देखने को मिल रही है ऐसा कहीं जिकर नहीं आ रहा है कि सारी की सारी जमीन जो है उस्टेट की है आप इन पराडॉक्स को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और दूसरे रफरेंस वगरा से देखने आप द्यूमेंट्स बर्नियर का किया रहा है अपर आपको देखने को मिलने रही है और आपको आअप की बाद्शा की ए थे वो क्या बोल रहा है कि जो land revenue है अकबर जो है या फिर जो राजा है जो आपका या बादशा जो है वो जो land revenue लेता है किसानों से या लोगों से वो बेसिकली रेमुनेरेशन है सोवरजिनेटी का मतलब यह कि उसके शाशन में उसके राज्ये में रहते हुए उसके subject वगरा को व वो जो हमने अकबर के time में देखा भी था कि आपका जो जान है आपका जो माल है आपकी जो नमूस है इन सारी चीजों की जो आपकी रक्षा की जा रही है आपकी जो इन सब को बचा के रखा जा रहा है इन सब के बदले में आपसे basically वो इस protection का tax ले रहा है और ना कि यह उस से जो जो जमीन जो है राजा की है मतलब इस बात को समझना पड़ेगा कि अकबर या फिर जो बाच्छा आप से tax ले रहा है वो इसलिए नहीं ले रहा कि आप उसकी जमीन पे रह रहे हो खेती किसानी कर रहे हो तो उसके बदले में आप उसको tax दे रहे हो और जमीन राजा क करने के बदले में आप जो है उसे tax वगरा पे कर रहे हो ना कि इस पर्टिकुलर विजन के साथ में पे कर रहे हो कि क्योंकि जमीन उसकी और आप उसके पर रहते हो तो वह बैसी कली उसका रहने का आपका रेंट ले रहा है इस पॉसिबल दे यूरोपियन ट्रावलर्स रहे है या फिर प्रोटेक्शन दे रहे है यह जो आपका पूरा का पूरा tax रावलर्स बैसी क्ली क्या बोलते थे यह इस पर्टिकुलर यह जो आपका यह सारा घाव जो आपका टैक्स वगएरा है इसको रेंट मानते थे इसकी वज़ाए यह थी कि इस टाइम पिरिएट में अगर इनके परस्पेक्टिफ से देखा जाए तो लैंड रेविन्यू काफी जादा हाई हुआ करता था बड़ी मातरा में जो है किसान और बाखी लोग आपका जमीन क के ओपर टैक्स वगएरा मुगल अथॉरिडी को दिया करते थे हैं अगर इंपोर्टेंट बात जो निकल कर आती है वो यह है कि आप भले यह बोल रहा हो बाच्छा यहां पर यह कहा रहा है कि मैं तो प्रोटेक्शन का टैक्स ले रहा हूं यूरोपियन ट्रावलर समझ रह होगी उसके ओपर आप से टैक्स वगएरा लिया जाएगा कि या तो फसल जो है उसका वन थर्ड आप हमको देदो आके या फिर वन थर्ड को बेचने के बाद जो आपकी कीमत बनती है उतना आप हमको आकर देदो मगर इतना आपको पे करना पड़ेगा तो बेसिकल लिए ट आपको यहां पर देखने के लिए मिलता है चले आगे बढ़ते हैं अब बर्णियर ने यह सारा का सारा डिस्क्रिप्शन जो भी वह लिख़ा था यह सारी चीजैंद हम लोगों ने पहले देखिए थी कि फ्रांस की बात हो या फिर इंगलाइंड की बात हो या दूसरी तो कर अच्छी गासी मातरा में publish हो लातों दो यह यहां पर वर्नियर का सारा का में उसने मुगलों के बारे में इंडिया के बारे में सारी बात Kane बताई यह लोगों ने लगा कि यहीं बात सच होगी अब यह कहीं पर किसे ने सोचा नहीं की हो सकता है सामने वाले का पर्स्पे सकता है हकीकत के कुछ और भी पक्षिया पहलू मगर जो भी चीज उन्हों ने किताबों में जो बर्नियर के द्वारा लिखी गई थी जब उन्होंने पढ़ी तो उसी के बेसिस पर फिर उन्होंने हिंदुस्तान की इमेज यह फिरिक परसेप्शन बनाना शुरू किया तो बस आपका जो यह एशिया की जो यह सारे साउथीस एशिया की जो देश वगएरा है इनके बारे में परसेप्शन वेस्टन थे लोजिस्ट ने बनाना शुरू किया इनमें एक व्यक्ति का नाम इंपॉर्टेंट है जो इनका नाम था मॉंटे सी क्यू जो थे वो फ्रेंच फिल उन्होंने एक आइडिया डिपॉलब किया है जिस आइडिया का नाम किया है चैनीज हो चाहे जापनीज ऑचाय मलेशिया नहीं हो चाहे इंडोनेशियन हो चाहे इंडियन हो श्री लंका नो इन सब के लिए जो शब्द इस्तेमाल किया जाता था वो था ओरियंट तो आपने फिलेंच फिलोसफर हुआ में रहने वाली प्रजा है उनके साथ में कुछ भी कर सकते हैं और कोई उनसे सवाल जबाब नहीं कर सकता जैसे अभी तक एरोप में एक स्थिती बन गई थी कि आप अपनी मनमर्जी से कोई राजा किसी को मृत्य दंड नहीं देदेगा क्योंकि उसकी उसकी शकल नहीं पसंद या उस से चड़ गया इस तरीके की चीज़ए आप किसी से उसके इकदम प्राण नहीं चीँ सकते क्योंकि आपको अच्छा नहीं लग रहा वह वैक्ति या पिर आप किसी के साथ में गलत तरीके का वैवार नहीं कर सकते भली आप राजा ही क्यों नहीं आओ अगर अगर उस चाहें वो लोग वो कर सकते हैं आगे बोलते हैं who were kept in conditions of subjugation and poverty आप यहाँ पर जो आपके राजे रजवाणे हैं एक तो अपने subjects या पर अपनी प्रजा के ऊपर absolute authority जो है वो enjoy कर रहा है और इन लोगों को इन लोगों यह जो आपके राजे रजवाणे हैं इनोंने अपनी प्र is non existence और यहाँ पर argument यह है कि राजा की condition और यहाँ पर आपका जो उने जो पर रहने होता था मगर अब यह सारी बात ने इन यूरोपियंस को तो पता नहीं थी उनको तो सिर्फ वही पता चला जो बर्दियर ने लिखा था बर्दियर ने क्या लिख दिया कि राजा यहां पर टैक्स वगएरा लेता है जमीन के उपर रेंट के फॉर्म में जिस पर आपकी प्रज कर से बहुति क्या क्या है गरते हैं यह अपने सब्जेक्स वगएरा के ऊपर एपसीलीट अथालिटी इन्जॉय करते हैं आपसीलीट एथालिटी का मतलब क्या जो चाहेंगे वो कर देंगे कोई कोई सवाल नहीं पूछ सकता दूसरा क्या है अपनी प्रजा को इन लोगों कोने सब्जूगेशन की कंडिशन में और पावर्टी की कंडिशन में रखा हुआ है और यह लोग क्या बोलते हैं कि भाई तुम्झे जमीन पर रह रहे हो राजा की जमीन है और इसलिए आप भला मानों की राजा आपके साथ में कमस कम इस तरी इतनी रहमी से इतना अर्नर्मी के साथ पेश आ रहे हैं इस तरीकी की चीज़ें हैं और प्राइवेट प्रॉपर्टी जो है एक्जस नहीं करती इस पॉइंट ओ व्यू के अनुसार अगर देखा जाए यह मॉन्टिस जी की जो आपका और इसके जो नोबल्स वगरा है उसके जो साथी है जो उसके कोर्ट म ने आपको बनाके दिखाई है चले आगे बढ़ते हैं अब यह जो आइडिया था और इस तरीके की परिस्तितियां है और प्रजा बड़ी मुश्किल सर्वाइब कर रही है बस जैसे जैसे जिसे जिन्दा है बाकि सारे राजे रजवारों और जॉमीर है उनकी मौज है बाक इसको पढ़ा और इसको फर्दर डिवलप किया इसके बारे में फिर उन्होंने अपने विचार जो है उनको लिखे और इन विचारों को उन्होंने नाम दिया कंसेप्ट ऑफ दा एशियाटिक मोड ऑफ प्रोडक्शन बाइक काल मार्क्स इंदा नाइंटीन सेंजूरी यान कि एशिया में जिस तरीके चे प्रोडक्शन होता है उसके कंसेप्ट वगरा जो हैं मैं उनको आपके सामने रख रहा हूं कौन काल माक्स और यह सारा का सारा काम कब हुआ है 19 सेंचूरी के आसपास में आपको एक काम देखने के लिए मिलता है इनका कहना यह था कि इंडिया अके बढ़ गया था या ब्रीटेश आके बढ़ गए थह बाकी अगर आ फ इंडो नेशिया में देखूको धोड़ के बढ़ गए थैंडो चाइना या वियत नाम में देखो बेखाए तो फरेंच यह लग प्यखा कर रखा था अफरीका के देशों पर फ्रांस और इंग्लैंड ने और इन्लों को ने कबज़ा किया हुआ था द्राइक अश nupa वगेरा है चाहिए इंडिया आ जाए चाहिए दूसरे देश आ जा जाएं जिसके उपर जा कि ये रोपियंस ने कबजा किया और उनको अपनी कॉलोनीज बनाया या फिर यहां पर कोलोनीजम जब है आया उसके पहले यह होता था कि जो सर्प्लस था आपके क्रॉप्स वगेरा जाता है मतलब यह कि अगर आप से आपने जो भी अनाज वगेरा हुआ है एक होता है कि आप उतनी जरूरत के लिए लगते हो बाकि थोड़ा बहुता बेच होगे ताकि और कुछ खात में पैसा वगेरा जिससे आपका खरकर चलता रहा है उसके उपर और और आपके पास में अडिशनल पैदाबार हुई है तो वो सारी की सारी आपका स्टेट रख लेगा यह काल माक्स का कहना था इसके आगे कहते हैं कि क्योंकि एशिया में इंडिया में हो यह रहा है कोलोनिजम के आने के पहले आपके जो स्टेट था वो किसानों का या बाकी जो भी प्रोड़क् के लिए मिलते हैं और इन गाओं की खासियत भी क्या यह सबके सब ऑटोनॉमस हैं यानि की अपना काम खुछ चला लेते हैं इनको बाहर वालों की जादा जरूरत नहीं पड़ती है अपनी जरूरत की लगभग सारी चीज़ें यह लोग उगा लेते हैं और बाहर वालों से या तो बहुत बिलकुली इनको काम नहीं पड़ता है फिर बहुत मिनिममम अमाउंट में को कुछ चीज़ों के जरूरत पड़ती है एक तो यह सारे के सारे गाओं कैसे हैं और दूसरा खासियत क्या आपको इसमें देखने को मिलती है यह इंटरनली एगैलिटेरियन है यान के अंदर कम असकम जो है आपको समानता या फिर आपको बराबरी देखने को मिलती है गाओं में अंदर मैं अच्छे गाजे गलत नहीं क्योंकि हमको पता है कार सिस्टम अच्छा गाजा जो था वो प्रॉमिनेंट था आपकी विलेज कमिनिटीज में मगर काल मार्स नहीं ब बराबरी की बिस्तिति आपको देखने को मिलती है गाओं के अंदर जितनी भी आपकी विलेज कमिनिटी है उनके उन में अगर वो इनके साथ में कुछ करना चाहे तो वो कर सकता है मगर वो जनरली इन गाओं वगराओं के अपने इंटर्नल मैटर्स में तब तक दखल अंदाजी नहीं करता जब तक उसको जो सर्प्लस अमाउंट ओफ फ्लो है आपका जो भी कैश हो गया या फिर क्रॉप्स हो गया उसका मिलता चला जा रहा है अगर उसको जो सर्प्लस अ काम चल रहा है तब तक आपका जो है इसमें इंटर्फेर नहीं करेगा अब इसके आगे काल माक्स यह लिखते हैं या उन्होंने इस पूरी की पूरी चीज़ को एक स्टेग्नेंट सिस्टम के तौर पर डिफाइन किया था उन्होंने बोला था कि इसके चलते हो यह रहा है क यह समाज डिवलप नहीं कर पाए जैसे हैं कि सोच्इटी वैसी वैसी रहें कहले हैं यह लोग आ रहे हैं जनमने रहा हैं बड़े हो रहे हैं काम करना होतम पर बदलाब नहीं रहा हैं जल रहा है यह लोग उसके हिसाब से अपना काम अपने आपको फगा लो और जैसे देड़ सो रुपे राजा को देना है स Standards लुपे आपको चाहिए हैं तो इतना अनाज का लोग कि 100 रूपए का अपना जो है न जो हो जाये तो राजह का भी काम चल जाए के सुस्तम गाया था स्टेग्नंट सिस्टम जोत तरक्की के तरफ लेकर आपको नहीं जाएगा चले आगे बढ़ता है अब हम लोगों ने यह देखा है कि जिस तरीके का मॉंटी सी क्यूं ने आपका पूरा का पूरा कंसेप्ट दिया था और उसके पर काल माक्स ने जिस तरीके से हिंदुस्तान या फिर फॉर दाट मैंटर एशिया के स्ट्रक्चर को डिफाइन करने की कोशिश करी इसमें इंट स्टैग्नेशन तो है आपका सिस्टम में मगर साथी साथ है कि एक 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 सोसाइड़ी का मतलब होता है जिसमें इक्वालिटी आपको देखने को मिले इस तरीके से काल माक्स ने जर्मनी में बैठे बैठे आठारवी उन्नीस वी शताबदी में यानि कि सन अठारा सो एक से लेके अठारा सो निन्यानवे उन्नीस तो के बीच में हिंदुस्तान या फिर एशिया के ऊपर एक अच्छी कासी लिख दी मगर परेशानी यह है कि यह पूरी तरह से सच नहीं है सच से काफी दूर है इसकी वजाए यह है कि हिंदुस्तान के विलेज में कभी समानता तो यह आफ्कम रूरल सोसाइटी की पिक्चर थी वो आपकी फियोरी से बहुत दूर थी यह सच्चाई से बहुत जादा दूर थी इन्फैक्ट जब आप स्विष्टीन संचुरी की बात करते हैं 16th century का मतलब क्या 1501 से लेके 1599 या 1600 के बीच की बात है और 17th century का मतलब क्या 1601 से लेके 1699 या 1700 के बीच इन 200 सालों की जब आप बात करते हो चाया आप 16 शतापदी उठाओ या 17 शतापदी उठाओ उसमें rural society के अगर आप बात करते हो अगर आप गामीन भारत की बात करते हो तो उसमें खास तोर पर आपको सोशल तोर पर भी और एकनामिक तोर पर भी डिफ्रेंशेशन देखने को मिलता था तो काल मार्क्स की यह बात की इगालिटेरियन सोसाइटी है सब लोग बराबर हैं और इस तरीके की चीज़ें आपको गाओं में देखने को मिलती है कमजका हिं अंदुस्तान के रिस्पेक्ट में पूरी तरह से गलत है सोशल डिफ्रेंशेशन का मतलब है कास्ट वगयरा के बेसेस पे कम्यूनिटी के बेसेस पर और एकनॉमिक डिफ्रेंशेशन का मतलब क्या है आर्थिक अधार पर आपको फर्क समझ में आता था समाज में वो तो यह दोनों जो डिफरेंसेज हैं आपको देखने के लिए सोलवी और सत्री चतापनी में दिखते थे तो यहां से काल मार्क्स की यह बात की कैलिटीजियन सुसाइटी जो है वो बन गई और स्टेग्रियन सिस्टम आ गया वो कमसकम गलत हो जा जाके नहीं यहां जब तक उन्हें कमसकम लिखा तक नहीं आए और उसके बाद वैसी बातें वगरा जो कर रहा हैं अब वहो सकता है किसी और समाज के लिए सच हूँ हो सकता है उसमें कुछ बातें सई हो मगर आप उसको एक दमाखें बंद करके ब्रह्मवाक के माल नहीं वो बात सच नहीं है क्या लिखा था कि बराबरी है आपके गाउं में हमें दिख रहा है कि हमारे गाउं में बराबरी नहीं है तो इस तरीके से कई सारी जो थियोरी होती है उनकी हर बात सच हो यह जरूरी नह है बनिया ने भी बहुत सी बातें बड़ा चड़ा कर या कुछ मोटिव के साथ में लिखी दी चले आगे बढ़ते हैं एड वन को ट्रे किया गया मैं मानता हूं इस बात को मगर जिनको विलन के दिखाया जाता था लगबाग उस तरीके के जो है आपके बड़े-बड़े जमीदारों के पास में रहती थी बड़ी-बड़ी हवेलियां है खूब कोठियां है सारी चीज़ें हैं खूब जमीन बगएर तो य सबसे निचला तबका आपको देखने को मिलता है यह आपके लेबरर का है याने कि वो लोग जिनको आप छूना भी नहीं चाह रहा है जिनके आपास कोई जमीन नहीं और जो सर्फ मजदूरों की तरह आपका काम करते हैं आपके जो मीनियल जॉप्स वगएरा है या फिर हमको क्या दिख रहा है यहां पर अब स्टेगनेंट है या नहीं वह बात की बात है मगर इगालिटेरियन सुसाइटी तो आपको यहां पर देखने को नहीं मिल रहे एक तरफ जबर्दस तरीके से कमाने वाले जमीदार और एक तरफ भूकों मर रहे हमारे जो लैंडलेस ले इनके बीच में आपको कुछ बड़े किसान वागरा भी जो है वो देखने के लिए मिलता है जो आपके हाइड लेबर्स का इस्तेमाल करते थे याने कि वो क्या करते थे जो आपके मजदूर वागरा है उनको आप कुछ वक्त के लिए अपना आप यहां काम पे लगाते थे और उनकी मरत से आपने जो किसान अपने अपने जो खेत वगरा है उसमें कोमोडिटी प्रोड़क्शन वगरा कर रहे हूं और स्मॉलर पीजांट्स हुग बेरली प्रड्यूस फॉर देर उन सब्सिस्टेंस तो यह जो एक्स्ट्रीम आपको देखने को मिल रहे हैं बड़े को रखकर उनको पैसा देकर अपना जो है काम वगरा करवा सकते हैं अपने खेती-किसानी पर में पेट पाल पाया तो इस तरीके का बारत में बढ़ें घिया 5 श्यचितापदी में देखनेके लिए मिल रहा है चले आगे बढ़ते नेक्स जो अपना टॉपिक आता है इसका नाम है अब मोर कॉंपलेक्स सोशल रियालिटी याने की हकीकत जो है समाजिक हकीकत है वो काफी ज्यादा कॉंपलेक्स है काफी ज्यादा सोफिस्टिकेटर है हम लोगों ने अभी तक देखा कि मार्क्स ने या मार्क्स के पहले हिंदुस्तान या एशिया की सोसाइटी को डिफाइन करने की कोशिश करी उसमें काफी जादा आपको देखने को मिलते हैं वह कुछ कह रहा है और हकीकत में कुछ और निकल कर आ रहा है इससे फिर एक बात समझ में आती है कि समाजिक ताना बाना उतना भी आसान नहीं होता यह बोलो कि सिर्फ सोशल डिफरेंसेज या कास्ट वाली बात के बेसिस पर हमारे हैं सब कुछ चलता है तो यह बात भी सच नहीं है बहुत सी चीज़ें होती हैं बहुत से आपके कंपल्शन होता है हर एक समाज में आपके हर एक टाइम पीरेड में अलग अलग तरीके की प पर देखेंगे अब यह टॉपिक पढ़ना इसलिए जरूरी है क्योंकि इसके पहले जो हमने देखा कि समाज में आपके कितने जादा डिफरेंसेज आपको देखने को मिल रहे हैं और क्या-क्या आपके अलग अलग तब के आपके ग्रामिंट शित्रों में निकल कर आ रहा ह है यह सवाल पूछा जाना जरूरी हो जाता है कि ऐसे बड़े बड़े दार्शनिक जो पूरे के पूरे यूरोप के समाज को समझा गए अपनी सिंपल की मरत से या फिर जिनकी कंसेप्ट वगरा कि उपर सोवियत यूनियन बन गया इतनी बड़ी रिवाल्यूशन हो गई सो नेक्स टॉपिक हैं मोर कॉंपलेक्स सोशल रियालिटी इसको हम लोग देखेंगे अब बर्नियर के के जितने दिस्रिपशन को पड़ते हो इसमें आपको एक बयस उसमें भेदबाव समझ में आता है यह बंदा प्रियोक्यूपाइड है कि बहिया कुछ भी करके मुगल सेट में सिवाए अत्याचारों के कुछ और नहीं हो रहा था यह चीज रिकॉर्ट से या उसके डिस्क्रिप्शन से आपको देखने को मिलती है मगर साहती साहत अब ऐसा भी नहीं है कि अगर आपने तरीके से दिखाना आ उसमें भी कई बार जब वो समाज को डिस्क्राइब करता है तो आपको कई सारी हकीकत ने पता चलती है यह वह वाली बात है जैसे बगूला आपका दूद और पानी मैं से दूद को अलग छाट लेता है तो उसकी जो इतनी भी बातें लिखी गई हैं उसमें लोग हम लोग भी कि इंसपाइब हो तो फैट कि मुगलों को अत्याचारी बताने में लगा हुआ हिंदुस्तान को कम तर बताने में लगा हुआ है उसके बाद भी इसके डिस्क्रिप्शन में कई बार इसके टाइम पीरिड में भारती समाच की जो कॉंप्लेक्स सोशल रियालिटी इस उसके पारे में को काफी कुछ पता चलता है एक एक जामबल लेते हैं उससे जाद अच्छे से क्लियर होगा जैसे कि एक इंस्टेंस पर यह बताता है कोई आपका कॉटन के टेक्स्टाइल बना रहा है को इस तरीके के जो कास्टकार है इन लोगों के पास में कोई पैसा या कोई इंसेंटिव नहीं था जिसकी मदद से यह लोग अपनी मैनुफेक्ट्रिंग की कॉलिटी वगरा को और ज्यादा इंप्रूफ कर सके जो यह बना रहा है वो अच्छा बनाते थे मगर इससे और ज्यादा अच्छा बना सके इस तरीके की विवस्था इन के पा जादा कुछ रखते नहीं थे यह जादा कुछ रखने पाते थे इसलिए इननों की स्थिति ठीक नहीं थी आगे यह लिखने हैं मैनुफेक्ट्रेट्र वर कंसिक्वेंट्ली अवरिवर इन डिसलाइन इसलिए अब हो यह रहा था कि जो जो लोग आपकी कास्ट कारी करते थ थे अग्रिकल्चर के लावा दूसरे मोंट्स फ्रोडक्शन में लगे हुए थे वहर जगे क्योंकि स्टेट इस तरीके की चीज़ें करके उनको ग्रो करने का मौका नहीं दे रहा था इसलिए वहर जगे आपका डिसलाइन में जा रहे थे कहीं पर भी उनमें आपको तरक्क कार जितने हैं आपके सिल्क का प्रोडक्शन कर रहा है जो एकस्ताइल बना रहे हैं कॉटन की बाकी सारी चीज़ें बना रहे हैं उन भाई लोगों के पास में पृफित जितना भी आता हुए सारा का स्थेट खा जाता है तो इन लोगों के अपने के प्लोड। की कॉलिटि में सोना चांदी जो है आ रहा है बड़ी मात्रा में व्यापार के तहट सोना चांदी आ रहा है इसकी वज़ा यह है कि लोग बाग यहां पर आते हैं यह कास्ट कारों का समान जो है बड़ी मात्रा क्योंकि manufacturer बड़ी मात्रा में सामान खरीद कर लेकर जाते तब यह paradox यह contrast को समझना जो है जरूरी हो जाता इस लिए पूरी तरीके से इस बात पर भी सच्चा ही नहीं मानी जा सकती जो बात ने फ्रेंक्वाइस बर्नियर बता रहा है मगर हाँ इसमें कुछ हकीकत रही होगी टैक्स वगरा अर्टीसन से कुछ मात्रा में लिया जाता रहा होगा मगर अब यह भी नहीं है कि अगर एकदम उसको एकदम मौताज कर दिया जाए कि वह अपने आप में इंप्रूव्मेंट ना कर पाया होता तो फिर आपके पास में इतनी बड़ी मातरा में बरबर के सुना और चांदी ना आ रहा होता यह भी एक बात है इसको अपने को ध्यान में रखना है चले आगे बढ़ता है यह जो आपके ब्लॉक सेंद को बाद में डिसकस करेंगे इसी का डिसकस्शन को आगे कंटीनियू करते हैं ही ऑल्सो नोटे आपना ट्रेड कर लिया आप एक से दूसरे देश तक जो है वो जा रहे हो तो यह बात भी जो है इसने नोटिस करी थी कि यहां पर एक प्रॉस्परस कम्यूनिटी भी एक प्रॉस्परस व्यापारी समू एक मर्चंट कम्यूनिटी है जो लॉंग डिस्टेंस ट्रेड वगर यह बात करोगे जो आज की तारीक में सबसे जादा इलाका माना जाता है पूरी दुनिया का अमेरिका और केनडा के बाद में तो यहां पर भी इस वक्त शहरों में पूरी पॉपॉलेशन का 15 जो है आपको रहता हुआ समझ में नहीं आता जबकि हिंदुस्तान जिसको यह ब पीरियड में आपको पूरे के आपके जो टाउन से उसमें लगबग 15 परसंट के गरी पॉपॉलेशन रहती हुई समझ में आती है इन कंट्रास्ट इन कंपैरिजन अगर आप देखोगे तो वेस्टन यूरोप में आरवन पॉपॉपॉलेशन इतनी मातरा में तर नहीं रह हैं अब इतना सब होने के बाद में बहुति समझ में आ रहा है कि बरिदेशन में हकिकत नहीं है पूरीचा सच्छा होट है इस आ याद रखिए एक्जाम पे सवाल बनता है इसके उपर आपका मुगल सिटीज को इसने कैम्प टाउन बोलने की वज़ा क्या है कैम्ट टाउन बोलने का मतलब यह है कि यह ऐसे शहर है जो सिर्फ तभी तक फ्लेरिश करते हैं जब तक बादशाह यहां पर बैठता है या फिर कैम्प लेकर आ जाता है क्योंकि हम लोगों ने देख रहा है किंग संट क्रॉनिकल्स में कि अकबर जो था और बाद में भी जो राजा थे यह रेगुलर्ली अपनी राध्धानिया चेंज करते रहते थे और अकॉर्डिंगली आपका जो दूसरे आपके अमीर उम्राव थे वो भी एक से दूसरी जगे मूव करते रहते थे तो जब बादशा किसी जगे पे कैम्प लगा रहा है और किसी एक पर्टिकुलर शहर में कुछ सालों के लिए रुख गया जैसे अकबर लाओर चला गया था कुछ वक्के लिए फतेबुर सीक्री में रहा आगरा में रहा इ इसी तरीके से बादशा अलग-अलग शेरों में कैम्प लगा रहा रहा है आपका कुछ सालों में रूखता है तब ही ये शहर जो है आपका फ्लरिश करते हैं और तब तक ये शहर जो हैं इनकी कुछ इंपोर्टेंस रहती है जैसि बादशा मान से उठके किसी दूसरी जग के उपर इंपर का मतलब क्या है कि बादश्यां यहां पर रह रहा है और यहां से अपना कारोबार वगरा चला रहा है अगर है तो यह सर्वाइब करेंगे और अगर नहीं अगर यहां से उठके गया तो फिर इनकी importance की relevance खतम हो जाएगी he believed that these came into existence when the imperial इंपरियल कोट या फिर आपका बाच्षा इन शहरों में आके रहने लगे तो इस शहर आपका डिसलाइन की तरफ जाते हैं और बरबाद हो जाते हैं इस तरीके से जो इसने को डिस्क्राइब किया दा चलें आगे बढ़ते हैं तो यहां से जो बरनियर का और इसमें जो इसने क्याम टाउन की बात करी है कि बाई क्याम टाउन जैसे शहर हुआ करते थे मुगलों के टाइम में मतलब जब राजा अंदर आके रहेगा यहां पर तब तक यह शहर आपके चलते थे यह इनकी प्रोस्पारिटी होती थी और जैसी राजा अपना पूरा श आइसस्टेट दाइट डी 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 नॉट हैड़ वाइबल सोशन एपनेटरोंडेशन बैट रिटेपेडेन इंब इंपर बैट्र न इसके लिए आपको काफी सारी ववस्था आइं करना पड़ेंगे उसके जो साथ कि आपके अमीर उमरां आएंगी पर अप्र सेख्योरीट ववस्था करना पड़ेगी तो कुछ मिलाकर अब इस तब के लिए वहां के जो लोकल रहने वाले रेसिडेंस उनको दिया जाएगा पैसा या इसको बोला जाता था होती जिससे इन शहर की अर्थववस्था बगरा चलती हो कोई सोशल फाउंडेशन नहीं है इस तरीके का जिसके बैसे स्पेस की अर्थववस्था चलती हो इसलिए मुगलों के नाइम पीरिड में जितने भी आपके शहर हुआ करते थे वह कैंप टाउन करते थे अब आपके बर्नियर ने यह बात को बोल के पूरे के पूरे जो आपके एकनॉमिक सिस्टम था इंडिया का उसको डिसकार्ड करने के कोशिश करी बड़ अब यहां पर एस इन दा केस ऑफ लैंड ओनर्शिप बर्नियर वस ड्रॉइं और सिंप्लिफाइड पिक्चर मगर फिर से यहां पर यह वह गलती कर रहा है यह जान मूझकर यह चीज को कर रहा है और यह जो परिस्टिति यहां पर बना रहा है और एक बहुत सिंप्लिफाइड पिक्चर जो है की कोशिश कर रहा है आपने बोल दिया कैम टाउन राजा आया शैर बनेगा अच्छे से फ्लैडिस करेगा कै और इसी तरह से इसने के पहले बोला था कि सारी की सारी जमीन राजा की है राजा उसके बेसे पर रहने के बदले में लोगों से रेंट लेता है इस तरीके से बहुत ओवर सिंप्लिफाइड पिक्चर जो है भारतिय समाज की देने की कोशिश करी उसकी जो कॉम्पलेक्सिटी हैं उसको उसने नजर अंदास कर दिया क्योंकि हम लोग जानते हैं हमारे पास इस तीज के रिकॉर्ड पड़े हुए हैं कि हिंदुस्तान में हर तरीके के शहर आपको देखने के लिए मिलते थे मैनुफेक्ट्रिंग के टाउन हुआ करते थे पोर्ट के टाउन हुआ करते सेक्रेट शहर हुआ करते थे पिल्ग्रिमज के टाउन हुआ करते थे और भी पचासों तरीके के आपको आपके टाउन वगरा देखने के लिए मिलते थे आज भी जैसे कई शहरों की आपको आपके जो कई सारे शहर हैं वो कुछ चीजों के लिए फेमस हैं और यह अंग्रे तरीके से फ्लॉरिश कर रही है काफी बढ़िया तरीके से जो है यहां पर काम वगरा चल रहा है तो इनके क्योंकि राजा के ओपर डिपेंड नहीं करते दियर एक्जिस्टेंस इंडेक्स और प्रॉस्पेरिटी ऑफ मर्चंड कम्यूनिटीज और प्रॉफेशनल अब यह शहर कितने कितने बड़े हैं यहां पर कितने लोग आते हैं कितना यहां पर आपको वैवबब देखने के लिए मिल रहा है राजा की इंपेरियल पैट्रोनेज के ओपर वो डिपेंड नहीं कर रहा है वो डिपेंड किस बात पर कर रहा है यहां रहने वाली जो मर्चंड कम्यूनिटी और प्रॉफेशनल क्लासेज हैं वह कितना ज्यादा बिजनस कर रही है कि बर्नियार या तो गलत है या पिर जानमुशकर आपका जो है इन चीजों को नजर अंदास करता है अब इनी टाउंस बगरा के बारे में थोड़ी से हम लोग और बातचीत करेंगे और कैम टाउन का जो इसका कंसेप्ट है जिसके बेसेस पर यह हमारे शेहरों को डिस्क्राइब करकर एकदम खारिज करने की कोशिश कर रहा था और इनके जन्दली किन 10 का मतलब है परिवार में अकुटम में सबके सब लोग एकी जैसा काम करना है अब जैसे सुनार हम लोग कही बार बोल देते हैं लुहार हम लोग बोल देते हैं सुनार होना कोई कास्क्छ से जाधा यह प्रॉफेशन है मंगर क्योंकि पूरा- जो है strong communities हुआ करती थी या फिर उनके कुटम बगएरा या किन टाइस जो है बड़े strong हुआ करते थे and were organized into their own caste कम occupational bodies और यह लोग अपने आपको occupational bodies के तौर पर organize कर लेते थे याने कि एक particular caste एकी तरीके का काम कर रही है और उसका particular caste के फिर इतने लोग हैं वो उनके कुटम उनके परिवार सबके सब उसी काम में लगे हुआ है इस तरीके की आपको व्यवस्था हिंदुस्तान में देखने के लिए थी इन Western India इन वेस्टन इंडिया दूपसे उनको महाजन कहा जाता था उसको बोला जाता था सैट इन अर्बन संटर सच कहा करताथा जो पूरी की पूरी मर्चनी को रिप्रेजेंट करता ता आ कीप लोगों ने भी निकल कराता है उसको क्या बोला जा रहा है उसको बिला है नगर सेट चले आगे बढ़ते हैं तो हम लोगों ने ट्रेडर्स और मर्चंट्स की बात कर ली है जिसमें नगर सेट तक का description जो है पन लोगों ने देख लिया है अब इसके इलावा और भी दूसरे professions आपको इन टाउंस में देखने के लिए मिलते थे या फिर इस तरह से बूल सकता हूं दूसरे professions वाले भी आपको इन टाउंस में मिद्देखने को मिलते थे और उन प्रोफेशन वालों के भी अपने अपने अलग-अलग बने हुए थे जैसे कोई अगर पढ़ाय लिखाई में लगया हुए कम्योटी जनरली उसी में लगれてूए तो वह अपने आप में अलग कम्यूनव्यूटी हो गया या फिर एक अपने आप में अलग गर्बन गुर्ब होगया क्योंकि यह लोग शहरों में रह रह क्लासिस देखने को मिला करती थी में में अगर आप बात कर लोगे कि मर्चंट के लावा दूसरे कौन-कौन से अर्बन ग्रॉप्स हुआ करते थे या दूसरी और कौन-कौन सी प्रोफेशनल क्लासिस हुआ करती थी तो सबसे पहले तो फिजिशियन्स वगरा कि अपनी खुद क्लासि करती थी इसके बाद में बहुत इंपॉर्टेंट कम्यूनिटी हुआ करती थी टीचर्स की अब यहां पर भी आपको टीचर जो है या तो पंडित होता था या मुला होता था डिपेंडिंग अपॉन कि आप कौन से रिलिजिजन से बिलॉंग करते और किस तरीकी की ट पर दी जाती थी इसके बाद आते थे लॉयर्स जिनको वकील बोला जाता था और आज तर्य शब्द इस्तेमाल होता है के लिए वकील या फिर वकालत करते हैं इस तरीके से जो इनकल कर आया तो लाइर्ड जो से यह बी अपने एक इंपॉर्टन प्रोफेशन हुआ करता था इसके बाद में आपके Painters हो गए, Architects हो गए, Musicians हो गए, या फिर Caligrapers वगए हो गए Caligrapers के बारे में पर लोगों ने Kings and Chronicles में बहुत डीटेल में पढ़ा हुआ अब मैं यहां से आप लोगों के लिए छोटा सा Question पूछता हूँ कि Caligrapers कौन होते थे यह लोग क्या करते थे, आप लोग इसका जवाब मुझे कमेंट में बताईएगा, जिन लोगों को नहीं पता, मैं उनके लिए बूलूँगा कि भाई, आप जो मुगल्स का Kings and Chronicles का हमारा चैप्टर है, वो मैंने पढ़ाया था, उसमें जाके देखिए, आपको जवाब उन लोगों से भाई इसका जवाब बनना चाहिए, तो आप लोग कमेंट में बताईएगा, कि किन को कहा जाता था, ये लोग क्या करते थे, ठीक है जी, और चली एक और सवाल यहीं से, कैलिग्राफी की जो वो आली कौन सी टेकनीक हुआ करती थी, या वो कौन सी स्टाइल ह हुआ करती थी, जो अकुबर को बहुत ज़्यादा पसंती, उसका नाम बताईएगा, दो सवाल है, आपका नॉलेज़ टेस्ट करने के लिए मैं आप से पूछ रहा हूँ, चले, आप तो ये जो है, वो दूसरे आपके ग्रुप्स बगरा हुआ करते थे, जो आपको देखन कर्मान लो, जब शारुक सल्मान की पिक्चर लगेगी तब जनता आएगी, और ऐसे जनरली जनता नहीं आए, ये लगबा कुछ ऐसी कहानी हो रही थी, ये बात पूरी तरह सच नहीं थी, इसकी वज़ा ये थी, कि नो डाउट अबाउट इस वैट कि इन में से बहुत से ज देखो तो इन में से सारे, सारे ग्रुप को इंपीरियल पैटरोणेज नहीं मिला, राजा सब को बुला बुला कि अब आच्छा सब को बुला बुला कि पैसे नहीं भट रहा है, चेक नहीं काटता फिर राउट उनके नाम पे कि तुम फलाने फुलाने गुरूप से वो तो तो इसका मतलब यह हुआ कि जब उनको पता है बादश्या की तरफ से कुई सपोर्ट नहीं मिलने वाला तो अपने आपको सस्टेन करने के लिए वो लोग दूसरे पैट्रेंस वगएरा को दूसरे जो आपके पैट्रेंस वगएरा होते हैं उनको उनके लिए काम किया करते थे कैसे कि आपके बड़े-बड़े अमीर उम्राओ हो गया कोई जागिरदार हो गया इन लोगों के लिए वो लोग काम करते थे तो वहां से पैसा कमाते थे इसके इलावा कई लोग अपना जो अपनी आमदनी है वो और्टिनरी लोगों को सर्फ करके लिया करते थे किस तरह से अपना सामान बनाते थे बाजारों में मारकेट में अपना जाके दुकान खुल लेते थे और वहां पे और्डिनरी मारकेट या बाजार में अपना सामान बेचते थे और उसको बेचकर जो है सामान ने आदमी को अपना सामान बेचकर अपना काम चलाया करते थे तो यहां से बर्नियर की यह पट्टी को दरबात की भीया हिंदोस्तान के टाउंस तो हैं वो सारे के सारे कैम टाउंस हैं और बादशाह की इस तरह से कहना चाहिए कि महरवानी पर जिन्दा है या महरवानी पर चल रहा है यह हकीकत नहीं थी इंडियान एकनॉमी उससे ज्यादा मजबूत थी उसमें ज्यादा इंडेप्ट थी जितना बर्नियर ने उसको डिस्क्राइब किया चले आगे बढ़ते हैं तो यहां तक अपन लोगों ने कंटेंट तो जो है बर्नियर एंड डेनिग्रेट इस्ट करके जो अपना टॉपिक इसका कंटेंट अपन ने पढ़के खतम किया अब इसमें NCRT की तरफ से दो पैराग्राफ भी आपको अलग से ब्लॉक्स दिये हुआ हैं अब हम लोग वो ब्लॉक्स भी देखेंगे और उसके बाद में पर हम लोग कंट्रूजन की तरफ जाएंगे तो यह ब्लॉक जो है उसका नाम है इसमें बर्नियर ने किस तरीके से हिंदुस्तान में agriculture का description किया है और साती साथ craft production का description किया है दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं इसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं देखना तो अब अगली जो बात है वो बर्नियर के शब्दों में लिखी हुई है it is important to observe that of this vast tract of country a large portion is extremely fertile यह एक important बात है जो आपको देखनी पड़ेगी आपको observe करना पड़ेगी कि इस देश का एक बहुत बड़ा जो हिस्सा है या फिर इतने बड़े देश का यह इतना बड़ा देश्य को सबkon्रों के साइस का ऐसका बहुत बड़ा हिस्सा है जो Почему है बहुत ज्यादा फेल्टाइक है यानिया कि बहुत ज् अब अगर आप पूरे के पूरे बंगाल की बड़ी से kingdom या फिर बड़े से सुवे की बात कर लें तो इसमें इतना production होता है जितना एजिप्ट में नहीं होता पूरे के पूरे एजिप्ट का अगर आप प्रोड़क्शन ले लोग है तो उससे जाधा production आपके अकेले बंगाल म की बात नहीं करी जा रही है इसके इलावा बंगाल में पचासों तरीके के आर्टिकल्स बनाए जाते हैं जिनका व्यापार किया जाता है जो इजिप्ट में कल्टिवेट नहीं होते हैं जैसे कि आपका सिल्क हो गया cotton हो गया और इंडिगो हो गया तो यहां से अपने को एक की आज बात की जाए बंगला देश इंदोस्तान दोनों को मिला के बात कर ली जाए तो बंगाल का जो सूबा बनता है वो पूरे के पूरे एजिप्ट पे भारी पढ़ रहा है आपका ट्रॉप्स के मामले में और इसके अलावा आर्टिकल्स के मामले में जनका व्यापार कि रहा है कि इस देश में कई जगे एक नौमी बहुत ज़ादा एडवांस है और इतनी एडवांस है कि उस वबत के कई सारे देश जो हैं जिनको वो जानते थे उन सब को पचाल के वो मतलब उन फ्रेंट रणर बने हुआ है चले आगे बढ़ते हैं यह बोल रहा है कि एक तो बंगाल की बात जिसने कर ली यहां पर कितना कुछ हो रहा है उसके बाद यह बोलता है बंगाल के इलावा भी हिंदुस्तान में बहुत से ऐसे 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 इसे इसे इलाके हैं जहां पर पॉपुलेशन बहुत जादा सफिशन्ट है यानि की काफी बड़ी मात्रा में आपको पॉपुलेशन देखने के लिए मिलती है और जमीन जो है वो भी बहुत बढ़िया तरीके से टाइल की गई है मतलब यहां पर जुताई जो है खेत की या जमीन की अच्छे से की गई है और यहां पर जो आपके आर्टिसन्स बगेरा है हाला कि नैचरली देखा जाए तो वो आलसी है वो काम नहीं करना चाहते हैं मगर फिर भी इनकी जरूरत के कारण या फिर किसी और वज़ा के कारण इनको अपने आपको जो है कारपेट की मैं लगाना पड़ता है या फिर आप ब्रोकेट की मैं लगाना पड़ता है लगाना पड़ता है गोल्ड और सिल्वर के जो आपके बनाए जाते हैं इसका यह मतलब नहीं सोने और चांदी से पीट-पीट के कपड़े बनाए जा रहे हैं सोने और चांदी के जो जरी होती है उसकी बात हो रही है एंड़ वेरियस सौट्स ऑफ सिल्क और कॉटन प्रोडक्शन विचार यूज इन दा कंट्री और एक्सपोर्ट और यह मैनुफेक्ट्रिंग आपके देश में नहीं खपर ही मगर यह बाहर भी एक्सपोर्ट की जा रही है मतलब व्यापार तो कहीं से कहीं न कहीं से हो रहा था लोग कहीं न कहीं से आके समान खरीद रहते हैं मगर फिर भी आप अगर इंडिया को कम तर दिखाने के अपन नोटिस करना पड़ेगा यह हमारी नजर से नहीं जा सकता कि सोना और चांदी दुनिया में चाहें कहीं पर भी सर्कुलेट होता हो व्यापार में मगर अल्टीमेटली उसका या तो उसका कुछ हिस्सा पूरा ग्लोग घुमने के बाद में भी कहीं न कहीं से व्यापार के का के बारे में क्या कहा है जो इंपीरियल कारखाना अज हुआ करते थे उस पर बर्नियर के क्या विचार है वो अब हम लोग यहां पर देखेंगे चले शुरू करते हैं बर्नियर बेसिकली शायद एकमातर ऐसा हिस्टोरियन है इंपॉर्टेंट बात है याद रखेगा एक्ज इनको इंग्लिश में क्या बोलता है वरक्शॉप वरक्शॉप का मतलब क्या जहां पर अलग-अलग तरीके की चीज़ों का प्रोड़क्शन होता है तो यह जो इंपीरियल कारखाने या फिर इंपीरियल वरक्शॉप हुआ करते थे जो बादिशा के हुकम से चलाय जा रहे कपता कैसा मिला जिसमें इंपीरियल कारखानों के बारे में डीटेल में बातचीत की गई है अब इसमें यह क्या बोलता है कारखानों के बारे में हम लोग वो देखते हैं लार्ज हॉल्स आर सीन अट मैनी प्लेसेस काल्ड कारखाना और वरक्शॉप फॉर दा आर्टीसंस आपको कई जगाओं पर बड़े-बड़े हॉल्स देखने के लिए मिलते हैं जिनमें आपके अलग-अलग तरीके के आर्टीसंस या फिर काश्टकार आकर काम करते हैं और इनको बुला जाता है कारखाना या फिर वरक्शॉप इन वन हॉल एंब्रोइडर्स आर बिजी इंप्लॉइड सुपरिंटेंडड़ बाया मास्टर या आप यहां पर जो बड़े-बड़े हॉल से इनका डिस्क्रिप्शन कर रहा है कि एक हॉल में एक अपना काम कर रहे हैं और इनके उपर एक सुपरवाइजर बठाया हुआ है जो सुपरिंटेंड़न की तरह देख रह रहे हैं थोड़ा सा समझा देतना है लेक्यूर का मतलब होता है आपका चमकदार या फिर चमकीला सा पदार्थ होता है जिसको आप लगाते हो किसी चीज के ओपर तो फिर वह सूखने के बाद में शाइन करता है या फिर ग्लेज करता है अब इस तरीके के लिक्विट को ने सब क्या हो जाएका वह चमक चमकीला सा पदार्थ होता है उसको लगाके किसी भी चीज को गेजिंग देने का यो ग्लेज दिया जाता है उसका काम जेता है चुको आ हम च Creek कर जा पि üz्एब से ने बैठा हुआ है कोई आपका टर्नर है कोई आपके जूते बना रहा है इस तरिके से अलग अलग छीज़ें जो है उनका काम आपका हो रहा है इतना डीटेल में कारखानों का जिकर आपको कहीं और किसी का किसी के वर्क में देखने के लिए मिलता इसलिए यह बुला जाता है कि इंपीरियल कार खानों के बारे में मुगल सोर्स के अलावा अगर कोई ऐसा बाहर का बंदा आया जिसने डिस्क्रिप्शन किया तो वह सिर्फ आपका बढ़ने रही है बाकी लोगों ने इतना ज्यादा इस पर या तो गौर नहीं फरमाया काम बगरा करते हैं and in the evening return to their homes और यह रात के वक्त में यह शाम के वक्त में यह लोग अपने घर लौट जाते हैं अब यह जो शान्त रेगुलर तरीका है रोज आओ रोज अतना काम करोर करके चले जाओ इस तरीके से इनका जो टाइम है निकल जाता है या इनकी जिंदगिया कट जाती है और यह बिलकुल नहीं चाहते है कि उसमें कोई खास इंप्रूब्मेंट या किसी तरीके का बदला हुआ है यहां से हिंदुस्तान की बहुत आप कह सकते हैं स्टार क्रियालिटी समझ में आती है कि इंडियन्स जनरली डूसाइल होते थे इंडियन्स जैनरली जो है एक रियूरियम के साथ में रहने वाले लोग नहीं चाहते थे जिन्दिये में किसी तरीके का बदला हो है ज नहां पर जो बर्नियर ने बात बताई है इसमें कोई डाउट की बात ने मेडिवल टाइम पिरेड में इंडियन सोसाइटी का नीचर ऐसा था कि आप बदलाव नहीं चाहते थे आप बस संतुष्टी से और सुकून से चाहते थे कि जिन्दगी चलती रहे उसमें कोई खास पर सब्सक्राइब करने के लिए मिलता है तो इसी के साथ में अपना यह जो टॉपिक है जिसमें हम लोगों ने आपका बर्नियर का जो डीटेल अकाउंट है और इसमें किस तरीके से हिंदोस्तान को करने की कोशिश कर रहा है मगर फिर भी पूरी तरह से कामियाम नहीं हो पाता हम लोगोंने दीटेल में पढ़कर खतम किया है छलए आगे बढ़ते हैं और किस तरीके हम लोगों ने उस वक्त भी यूरोपियंस की जो नसली इस्टेश्टता की भावना थी उसके एसंस को पकड़ा है वो सारी बाते हमको समझ में आई तो आज का सेशन जो है इसमें इतना ही था यह टॉपिक हम लोगों को पड़कर खतम करना था और हमने इसको इस से आपने यहां पर आपके जाके घ्लक कि ऱे ओंस फिसक्स हो गया में स्वावर पर आपका इंडेक्स है वहाँ से छुरू होगी तक आपसारे के सारे चाप्टर्स ञिक से जम्हें इसका फाइदा यह होगा कि जैसे यूट्यूब पे कई बार बच्चे शिकायत करते हैं कि फ्लेइलिस दूड़ने में दिक्कत हो रही उस तरीके की प्रॉब्लम यहां पर नहीं आएगी सब कुछ बढ़िया तरीके जारेंगे आपको किसी तरीके की कोई प्रॉब्ल यहां पर की गई है आपको हिंदी मेडियम के लिए भी जो है कंटेंट यहां पर मिल जाएगा स्पोकन इंगलिश का बी कंटेंट है इंटी एस सी का ओलंपियार का यूपी बोड़ जै आई बी और इसके लावाब और भी दूसरे जो कॉंपिटिटिव एग्जामिनेशन से उनका भी syllabus वगिर आपको यहां पर देखने के लिए मिलने लगेगा वक्त के साथ में दीरे-दीर मैंगनेट दूसरे भी जो आपके syllabus यहां दूसरे भी आपके courses उसमें वह venture कर रहा है तो one stop solution के तौर पर यह त्रोत आपका रहेगा जहां से आप अपने class one से लेके जितना भ लोगों को किसी भी तरिकी की कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा फिर भी अगर कोई issues रहते हैं तो हमारे contact करने के methods है आप हमारे टेलीग्राम के channels पर जा सकते हैं बाकी जो आपके channels वगरा हैं वहां पर जा सकते हैं या फिर आप नीचे comments में लिख सकते हैं YouTube वगरा पर जो भी आपका डाउट है आपका डाउट वगरा सौल करवाया जाएगा और आपकी तयारी पूरी तरह से अच्छी रहे इस बात को इंशोर करवाया जाएगा तो मैनत करें इस चीज़ का फायदा उठाएं अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बतना और जाधर जाधर जो है इसका प्रचार प्रसार करें बाकी अपनी पढ़ाई लिखाई में लगे रहें पूरी शिद्दत से जिन्दगी में ज्यांद से बड़ा कोई हतियार नहीं होता knowledge से बड़ी कोई ताकत या कोई नेमत नहीं होती है इस बात को समझे मैनत करते रहें जिन्दगी में एक्जाम्स में अच्छा परफॉर्म करते रहें जिन्दगी में तरक्की के पद पर चलते रहें और मोस्ट इंपोर्टेंटली जुड़े रहें मैंगेट ग्रेंस के साथ थैंक यू जाहिंद